Hi friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग फ्रेंड्स? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और रक्षाबंधन के लिए मिठाई बनाने के लिए सोच रहे होंगे कि क्या बनाया जाए जो कि घर के सामानों से हो और कुछ भी बाहर से नहीं लाना पड़े और बहुत ही ईजी तरीके से इसको बना सकें। और रक्षाबंधन ही क्यों, कभी भी इसको बना करके खा सकते हैं, कोई भी त्यौहार में बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए मैंने एक बोल ले लिया और उसके ऊपर छन्नी रख लिया। तो छन्नी थोड़ा सा लग रहा है ना टूटा हुआ जैसा, टूटा हुआ नहीं है, वो बिल्कुल फैल गया, इसलिए उस तरह से नेट निकल चुका है। तो कोई बात नहीं फ्रेंड्स। तो चलिए उसमें आधा कप डाल देंगे गेहूं का आटा, जो रोटी बनाते हैं ना वही गेहूं का आटा है। और आधा कप ही लेंगे milk powder, कोई भी milk powder ले सकते हैं आप, जो डेयरी वाइटनर होता है ना उसको भी ले सकते हैं। और वन फोर टी स्पून के बराबर लिया है खाने वाला सोडा, जो बेकिंग सोडा होता है ना वही लिया है। तो क्योंकि हर घर में होता है ये खाने वाला सोडा, तो उसको ले करके छान लेंगे। छानने से बहुत ही अच्छा बनता है, ज़रूर छानिए। तो यहाँ पे मैंने छान लिया है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये बिल्कुल अच्छे से रेडी हो चुका है प्रीमिक्स, यानी gulab jamun का ये प्रीमिक्स रेडी हो चुका है। आप इसको इस तरह से बना करके आप डब्बे में भर करके रख सकते हैं पंद्रह से एक महीने तक, उससे भी ज़्यादा भी रख सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये इस तरह से बना करके रखें, जब मन करे gulab jamun खाने का तो आप इसको बना करके खा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने रख लिया है। अब इसमें डाल देंगे एक बड़े चम्मच से घी, और घी डाल करके ये बिल्कुल गर्म नहीं है, नॉर्मल टेम्परेचर का घी, और इसको अच्छे से मिला लेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि घी मिलाना बहुत ज़रूरी है। और देख सकते हैं अच्छे से मिल चुका है, क्रम्बली जैसा हो चुका है ना। और देखिए मुट्ठी बांधिएगा तो ये मुट्ठी बन जाएगा, तो समझिए कि अच्छे से ये घी हो चुका है और मिल चुका है। और ये बिल्कुल फील कर रही हूँ ना तो लग रहा है इसे बाहर से पैकेट में लाते हो ना प्री मिक्स बना हुआ, वही फील हो रहा है कि लगता है वही है। केवल ये डिफरेंस है फ्रेंड्स कि घर का जो प्रीमिक्स बनाते हो उसमें घी या तेल मिला करके नहीं रखेंगे, ऐसे ही रखेंगे। अब यहाँ पे देखिए मैंने ले लिया है मिल्क, तो एक बड़े चम्मच अभी डाला है, उसमें मलाई भी मैंने डाल दिया है। ज़रूरी नहीं कि इसमें मलाई डालिए ही, मैं ऐसे ही डाल दी हूँ। आप डालिएगा तो टेस्ट अच्छा ही आएगा। और डाल करके मिला लेंगे और उसके बाद बाकी बचे मिल्क को यानी दूध को डालेंगे और इसको मिलाते जाएंगे। ये नॉर्मल टेम्परेचर का ही दूध है फ्रेंड्स, बिल्कुल गर्म नहीं है। और इसको डाल करके मिक्स करते जाएंगे और इसका सॉफ्ट डो बना लेंगे। और बिल्कुल जैसे आप पैकेट का बनाते हो ना प्रीमिक्स का, सेम तरीके से इसको बनाना है। उससे थोड़ा सा ये लूज ही रहेगा ये डो। तो पाँच से छः टेबल स्पून इसमें डालिए, ज़रूरी नहीं कि उतना ही लगे, कम भी लग सकता है आपका डो में और ज़्यादा भी लग सकता है। इसके लिए क्यों, क्योंकि आटा कभी-कभी होता है ना, आटा ज़्यादा सोखता है, कोई आटा होता है जो कम सोखता है दूध, तो ज़रूरी नहीं कि आपका पाँच से छः टेबल स्पून ही लगेगा। तो आप इस तरह से जो गीला डो इस तरह से बना लीजिए। तो देख सकते हैं बिल्कुल ऐसे बन चुका है। और मैं फील कर रही हूँ कि लग रहा है बाहर का प्रीमिक्स ही है और उस तरह से मैं गूँथ रही हूँ, बिल्कुल वैसे ही फील हो रहा है। लेकिन वो क्या है कि थोड़ा सा इस तरह से आप बना करके रख सकते हो, लेकिन इसमें क्या है हल्का सा ये गीला रहेगा। तो मैं क्या करती हूँ, थोड़ा सा घी लगा करके इस तरह से और इसको ढक करके पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ देती हूँ, क्योंकि आप बाहर से भी लाते हो प्रीमिक्स तो उसको छोड़ते ही हो कुछ देर के लिए। तो इसको देखिए मैंने पाँच से सात मिनट के लिए ढक करके रख दिया था। अब इसमें क्या करेंगे, देखेंगे टाइट अगर लग रहा है डो तो थोड़ा सा एक से डेढ़ चम्मच और दूध मिला दूंगी। तो देख सकते हैं लग, लग रहा है ना थोड़ा सा टाइट लग रहा है। तो मैं क्या करती हूँ, एक से डेढ़ चम्मच और दूध मिला करके इसको मिक्स करके थोड़ा देर के लिए फिर से छोड़ दूंगी।
क्योंकि छोड़ना बहुत ज़रूरी नहीं तो आपका जो गोली बनाओगे ना वो चिकना नहीं होगा। तो यहाँ पे मैंने पाँच मिनट के लिए फिर से छोड़ दिया था और एक गोली को थोड़ा सा गोल करके देख रहा था कि चिकना हो रहा है कि नहीं। तो देख सकते हैं बहुत ही अच्छा ये चिकना हो चुका और हाथ में थोड़ा सा घी या तेल लगा लीजिए और उससे क्या होगा आपका जो गोली बनेगा ना gulab jamun का, वो बहुत ही चिकना बनेगा। तो देख सकते हैं इस तरह से मैंने मिला लिया है और लग रहा है ना ये गीला थोड़ा सा, बिल्कुल टाइट नहीं रखिएगा, ज़्यादा गीला भी नहीं रखिएगा। तो देखिए दो बना करके रख लिया है मैंने सेम तरीके से और बना लेती हूँ। तो देखिए मैंने आधा को बना दिया है और आधा को रहने दिया और जब तक फ्राई करूँगी तब तक मैं इसको बना लूँगी। तो देख सकते हैं कितना अच्छा ये बना है। अब इधर मैंने तेल गरम करने के लिए पहले से रख दिया था, तो थोड़ा सा मैं इसके मैं क्या करती हूँ डाल करके देख लेती हूँ कैसा गर्म है। तो देख सकते हैं अच्छे से ऊपर आ गया है, यानी परफेक्ट गर्म है। अब gulab jamun को डालेंगे और उसको फ्राई कर लेंगे। पहले तो लो मीडियम फ्लेम पर रखेंगे, फिर उसके बाद लो कर लेंगे फ्रेंड्स। तो देखिए इस तरह से डालते जाएंगे सारे को। डालने के बाद फ्रेंड्स इसको बिल्कुल नहीं चलाइएगा और इस तरह से अगर हो सके तो हाथ से इस तरह से घुमा लीजिए कढ़ाई, कढ़ाई को। लेकिन केयरफुल फ्रेंड्स, ऐसा नहीं कि आप ज़ोर से कर दिए और हाथ पैर जल गया और बोलिएगा कि आप ही ने बताया था रंभा, लेकिन मैंने नहीं बोला था ऐसा करने के लिए। बल बिल्कुल केयरफुल कीजिएगा, नहीं हो सके तो स्पून से इस तरह से घुमा करके थोड़ा सा पकने के बाद यानी फ्राई होने के बाद ही घुमाइएगा। और इस तरह से आप स्पून से घुमाते जाएंगे ना, पहले भी मैंने gulab jamun बनाने के लिए बताया था तो घुमाते हुए स्पून को बताया था कि स्पून को उससे घुमाते रहिएगा तो, तो बिल्कुल अच्छे से इक्वल ये कलर आएगा। तो देख सकते हैं अच्छे से फ्राई हो चुका है लो टू मीडियम फ्लेम पे और इसको मैंने बीच बीच में चलाते गई हूँ। तो देखिए बहुत ही अच्छा gulab jamun ये फ्राई हो चुका है, देख सकते हैं एक भी नहीं फटा है, बिल्कुल चिकना है। तो लग रहा है ना बहुत ही अच्छा। तो इस तरह से आप आटे का gulab jamun कभी भी बना करके खा सकते हैं। इस रक्षाबंधन आप बना करके खाइए। अभी फेस्टिवल भी आ रहा है तो मैंने निकाल लिया और सेम तरीके से मैं और बाकी बचा जो है gulab jamun को फ्राई कर लेती हूँ बिल्कुल सेम तरीके से।
यानी या तो आप कढ़ाई को थोड़ा सा घुमा लीजिए या तो आप स्पून से या छन्नी से आप तेल को घुमाते जाइए।
ताकि अच्छे से ये फ्राई हो जाए और इक्वल कलर यानी चारों तरफ अच्छे से कलर आ जाए। ऐसा कभी होता है ना, कभी कभी एक जगह डार्क हो गया, एक तरह कम डार्क हुआ तो अच्छा नहीं लगता है। तो देख सकते हैं मैंने घुमा करके अच्छे से फ्राई कर लिया। अभी पूरे सब फ्राई हो चुका, अब निकल चुका है। इसको मैंने बोल में रख लिया है। अब देख सकते हैं एक भी नहीं फटा, कितना चिकना बना है फ्रेंड्स। अब इसका चाशनी बनाएंगे, तो इसका चाशनी बाद में ही बनाया जाता है, तब तक ये थोड़ा सा जो gulab jamun होता है ना ठंडा होता है। अब यहाँ पे मैंने ले लिया है, कढ़ाई रख दिया गैस पे और उसमें एक कप डाला है चीनी और डेढ़ कप डालेंगे इसमें पानी। आप दो कप भी डाल सकते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि मैं बाद में आधा कप डाली हूँ। तो आप डालिए और उसको थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दीजिए। अगर इलायची पाउडर नहीं है तो दो इलायची तोड़ करके कूट करके भी डाल सकते हैं और इसको थोड़ा सा चीनी को मिक्स कर लीजिए। इससे क्या होगा ना, नीचे तले में जलेंगे नहीं। अब देख सकते हैं यहाँ पे उबाल आना शुरू हो चुका है और एक से दो मिनट इसको उबाल लीजिए और जब उसको टच करेंगे ना तो बिल्कुल लगेगा ना हनी जैसा या चिपचिपा तेल जैसा लगेगा, तब समझिए कि ये हो चुका है। तो मैं इसको दिखाती हूँ चेक करके, तो थोड़ा सा ले लेती हूँ और उसके बाद हाथ पर डाल करके, मतलब हाथ पे ले लेती हूँ और थोड़ा सा टच करके दिखाती हूँ। देखिए एक तार का चाशनी नहीं है ना, यानी तार नहीं बन रहा है। और इसको रगड़ रही हूँ तो बिल्कुल चिपचिपा लग रहा है और तेल जैसा लग रहा है। तो ये समझिए हो चुका है। अब इसमें डालें जो फ्राई किया है ना gulab jamun, उसको डाल देंगे और डालने के बाद एक से दो मिनट के लिए इसको उबालेंगे लो फ्लेम पे, या तो हल्का सा लो मीडियम भी कभी कभी कर दीजिए। और उसको उबालने के बाद दो मिनट उबाल लीजिए तभी ये बनता है। क्योंकि जो और सब जो gulab jamun बनाते हो उसमें उबालना नहीं है, लेकिन जब आटा का gulab jamun बनाते हो ना, इसको एक से दो मिनट के लिए उबालना ज़रूरी है, तभी ये परफेक्ट बनता है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे दो मिनट हो चुका है और देख सकते हैं कितने बड़े बड़े हो चुके हैं और एक भी नहीं टूटा है, न एक पिचका है। बहुत ही अच्छा बनता है और इस तरीके से बनाएंगे ना तो बहुत ही आपका अच्छा बनेगा। तो गैस बंद कर दिया और इसको ढक करके रख दिया है और आधे घंटे के बाद क्या बीस से पच्चीस मिनट के बाद इसको देख रही हूँ तो देख सकते हैं और फूल चुका है और कितना अच्छा बना है फ्रेंड्स। तो जब देख, देखते हो कि जब रस में रखते हो तो चाशनी में, तो देखते हो कि कोई पिचका रहता है, कम चाशनी रहता है तो कोई पिचक जाता है, कोई फट जाता है, लेकिन इसमें देख सकते हैं न एक पिचका है न एक फटा है। तो इसको मैंने एक बोल में रख दिया है और रखने के बाद मैं इसको क्या करती हूँ, देखती हूँ काट करके, क्योंकि अभी बीस से पच्चीस मिनट ही हुआ है तो उतना अच्छा से अभी बना नहीं है। आप इसको तीन से चार घंटे के लिए रखिए तो बहुत ही अच्छा बनेगा। तो इसको मैं दिखाती हूँ कैसा बना है। तो देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल जूसी जूसी है ना, कोई विश्वास कर ही नहीं सकता कि बीस से पच्चीस मिनट ही इसको रखा है मैंने और इतना अच्छा बना है। और जब सोच सकते हैं तीन से चार घंटे के लिए रखेंगे तो ये कितना अच्छा ये हो जाएगा। और बिल्कुल टेस्ट में बहुत ही अच्छा बना है फ्रेंड्स, बिल्कुल नहीं लग रहा है कि आटे का ये gulab jamun है और इतना अच्छा ये बन सकता है। अब यहाँ पर मैंने रात भर रख दिया है, अब सुबह में मैं इसको निकाली हूँ और कोट कर रही हूँ। तो सुबह में और भी बहुत ही अच्छा बन चुका है और बहुत ही जूसी जूसी। तो मैंने यहाँ पे नारियल पाउडर लिया और उसमें इसको डाल करके इस तरह से कोट कर लेती हूँ, तो इससे टेस्ट भी बढ़ जाएगा और देखने में भी अच्छा लगेगा फ्रेंड्स। तो आप इस तरह से कोट करके रख सकते हैं, आप ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन कोट करके खाएंगे तो और भी अच्छा लगेगा। और इसको जूस में रख करके भी खा सकते हैं, तो आपको जो अच्छा लगे इस तरह से आप कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से मैं क्या करती हूँ, कोट करके सारे को रख लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने दो रख लिया और सेम तरीके से सारे को मैंने कोट कर लिया है नारियल पाउडर से और मैंने पेपर कप में रख लिया है। तो आप इस तरह से कोई भी त्यौहार में बना करके रखोगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा देखने में भी और खाने में तो अच्छा लगेगा ही। तो आप इस राखी बना रहे हो या नहीं बना रहे हो तो देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स। मैं हाथ में ले करके दिखा रही हूँ। तो विश्वास नहीं मानिएगा फ्रेंड्स कि ये आटे का gulab jamun इतना टेस्टी और इतना अच्छा बन सकता और घर के सामानों से। तो फ्रेंड्स आपको ये कैसा लगा आटे का gulab jamun ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thanks for watching.